नमस्कार दोस्तों, बाई सेल सिग्नल software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि सॉफ्टवेयर के अंदर काम कैसे किया जाता है। अगर हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर सही ट्रेड मिला तो हम ट्रेड करेंगे, अगर गलत ट्रेड मिला तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। कंफर्मेशन होना ज़रूरी होता है क्योंकि बहुत सारे सॉफ्टवेयर के अंदर आप फंस जाते हैं और आपको साइडवे मार्केट का सिग्नल जो बाई सेल बाई सेल बन जाता है उसमें आपको पता नहीं लगता है कि इसमें ट्रेड करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। पर यहाँ सॉफ्टवेयर आपको बताएगा कि ये ट्रेड सही है या फिर गलत है। कैसे बताएगा, मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ। एसबीआई का चार्ट आपके सामने लगा हुआ है। यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर का एरो दिया है, वो बाई सिग्नल है। पर बाई सिग्नल आने से हम तुरंत बाई नहीं करेंगे, उसका वेरिफिकेशन हमें लेना पड़ेगा कि ये सही है या फिर गलत है। तो बाई के बैक में हम चेक करेंगे, ऐसा अगर हमें ब्लू कलर का ऊपर की साइड का एरो हमें दिखता है, मैंने उसके ऊपर राउंड कर दिया है, अगर ऐसा एरो दिखता है तो हम बाई के अंदर काम करेंगे। अगर ऐसा एरो नहीं दिखता है तो इसका मतलब ये होता है कि ये बाई सिग्नल गलत है, रॉन्ग है, इसमें हम ट्रेड नहीं करेंगे। हमारा सीट नंबर टू का भी वेरिफिकेशन रहता है। सीट नंबर टू में हम जाकर चेक करेंगे कि उसमें क्या वेरिफिकेशन रहता है। तो यहाँ पर हमें एक बाई सिग्नल दिख रहा है, ये बाई सिग्नल कंफर्म है। उसका रीज़न ये है कि बाई के बैक में देख, यहाँ बाई के नीचे की तरफ देखिए एक ट्रेड लाइन गुजर रही है। ट्रेड लाइन ये है, मैंने राउंड ऑलरेडी किया है। ये ट्रेड लाइन से अगर मार्केट ऊपर है तो इसका मतलब ये होता है कि ट्रेड एक कंफर्म ट्रेड है, डबल सीट से वेरीफाई है। दूसरा चेक करते हैं हमें, यहाँ पर देखिए तो सभी डॉट्स है वो ग्रीन में बने हैं और ग्रीन यहाँ भी राउंड है वो सभी ग्रीन में बने हैं। नीचे की रिबन भी देखिए तो ग्रीन में, दोनों रिबन ग्रीन में बन गई है। मतलब कि ये जो सिग्नल आया है वो डबल सीट से वेरीफाइड ट्रेड है और इसमें डेफिनेटली आपको काम करना चाहिए, पक्का ऊपर जाएगा। वैसे ही तरह यहाँ देखिए एक सेल सिग्नल जनरेट हो जाने से हम डायरेक्टली सेल नहीं करेंगे, उसका भी वेरिफिकेशन हम लेंगे। कैसे वेरिफिकेशन लेंगे कि ये सही है या फिर गलत है। तो ये सही ट्रेड था, कंफर्म ट्रेड था। उसका रीज़न ये है कि सेल के बैक में देखिए तो सेल के बैक में एक down side blue confirmation arrow लगा है। अगर डाउन साइड एरो लगा है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कंफर्म ट्रेड है, आप इसमें सेल कर सकते हैं। पर फिर भी हम सेकंड सीट से वेरिफिकेशन लेते हैं कि ये डबल सीट से वेरीफाई है या फिर नहीं है। तो सीट नंबर टू में जाकर हम चेक करेंगे कि यहाँ जो सेल आया है वो सेल कंफर्म है? हाँ है। क्यों? क्योंकि देखिए तो ट्रेड लाइन से मार्केट नीचे है, मैंने राउंड कर रहा हूँ, व्हाइट कलर की जो लाइन है उनसे मार्केट नीचे है। दूसरा हम चेक करेंगे, यहाँ सभी के सभी राउंड है वो रेड में बने हैं, हाँ रेड में बने हुए। नीचे भी चेक करेंगे कि दोनों रिबिन है वो रेड में है, हाँ ऑलरेडी है। तो ये दोनों सीट से वेरीफाइड ट्रेड है। अब यहाँ आपने ट्रेड तो कर दिया, तो हम एग्जिट कहाँ पर करेंगे? तो जैसे ही हमें ऊपर की साइड का ब्लू एरो दिख जाता है तो हम यहाँ पर एग्जिट कर लेंगे। तो एग्जिट भी टाइम टू टाइम रहेगा। वैसे ही तरह यहाँ बाई दिया था, वो भी परफेक्ट ट्रेड था, हमें यहाँ कंफर्मेशन एरो उसके बैक में मिला था। अब एग्जिट कहाँ पर करेंगे? तो मैंने यहाँ ऑलरेडी राउंड किया है, डाउन साइड का ब्लू एरो हमें दिखता है, वैसे ही हम वहाँ पर एग्जिट कर लेंगे। अगर यहाँ एग्जिट नहीं होता है तो आपको इस सेल पर हम एग्जिट कर लेंगे इंट्राडे ट्रेडर के लिए। अगर फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आता है कंफर्मेशन के बारे में तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हम डेफिनेटली आपको फिर से डेमो दिखा देंगे और आपको समझा देंगे कि कैसे ट्रेड किया जाता है। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। जय हिंद।